इंसान का माइंड बहुत ज़ता पाउरफुल होता है वो हर उस काम को करने में बहाना बनाएगा जिसमें उसको एफ़र्ट लगाना पड़ता है चाहे वो काम सही हो या फिर गलत हो अच्छा हो या फिर बुरा हो फिर कोई चीछ मेटर नहीं करती अगर effort लगाना पड़ रहा है तो आपका mind बहाने बनाएगा ये बनाएगा पढ़ने में effort लगाना पड़ता है इसलिए mind हमार सामने बहाने की पूरी पूरी लिष्ट रख देता है कि सुबह जल्डे उठकर इसलिए नहीं पड़ सकता क्योंकि रात को लेट सोयते तो क्यों सोयता है, किसने कहा था रात को लेट सोने के लिए, और फिर जब हम दिल में पढ़ने बैटते हैं तो भूक लगने लगती है, और भूके बैट पढ़ाई होती नहीं है, तो फिर हम खाना खाते हैं, और इतना खालेते हैं कि फिर तो और पढ़ाई नहीं होती है, फि या तो वो काम करो जो अभी इसी वक्त तुमारे लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है या फिर वो काम करो जिसमें तुम्हें मज़ा आता है तो माइंड वही करेगा जिसमें उसको मज़ा आता है और जिस काम में तुमको जितना ज़्यादा मज़ा आता है वहाँ पर तुम्हार इसी बात ये निकल करके आती है कि अगर आप अपने माइंड के साब से चले तो आपका माइंड आपको बर्बाद करके रखतेगा जो कि माइंड तो वही चूस करेगा ना जिसमें उसको मज़ा आता है और मज़ा हमेशा गलत चीजों आता है आप ही कैसे कुछ फ्रेंड्स हों और कुछ लोग अपनी लाइफ में कुछ नहीं कर पाते हैं देखो हर इंसान की पास में हर दिन चोईस होती है चूस भी आप ही करना होता है कि या तो वह काम कर लो जो आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है या फिर वह काम कर लो जो की जरूरी तो नहीं है लेकिन जि जैसे यसे आप चूज करते चले जाओगे, आपका फ्यूचर बनता चले जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा, आपकी लाइफ बरबाद भी हो सकती है, और आपकी लाइफ आबाद भी हो सकती है, वो डिपेंड करेगा आपकी चोईस पर, कि आप क्या चूज करते हो, एक पहाने मत बनाओ, एक दिन में तुम जितना काम कर सकते हो, उतना काम को कर डालो, अपने आपको ये बात समझाओ, कि मैं उन चीजों से जिना दूर भाग रहा हूँ, जिसमें मेरा पूरा का फूरा फ्यूचर डिपेंड करता है, और मैं भाग क्यों रहा हूँ, सिर्फ मेंटल क्यों न लगाना पड़े, कितना भी दर्द क्यों न हो, मैं तयार हूँ उस काम को करने के लिए, शुरुआ पने भले ही थोड़ा दर्द होगा, लेकिन बात में आपको ही मजा आएगा, तो एक दिन में तुम जितना काम कर सकते हो, उतना काम कर डालो, और जब हमारे पास मे जीतने से अच्छा है, कि खुद पर विजय प्राप्त कर दी जाएगा,